है हलो गाइस तो कैसे हो आप सब तो आज चुका में एक नए वीडियो के साथ तो आप देख सकते हैं जैसा मैंने आपको पीछले वीडियो में बताया था कि जो है मैं अपना एक फेवरेट फिस फ्रेस वाटर का जो है लाने वाला उंपला घुष्ट तो आप देख सकते हैं मेरा टैंक में कितना चल लग रहा है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको जैसा लग रहा है अगर आपको अच्छा लगाते इसके लिए एक लाइक जरूर कर देना और पर नहीं आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी जरूर करना है और क्या नहीं करना तो आपको क्या चीज जो अपने टैंक में जो है लगानी पड़ेंगे ब्लाइक रखने के लिए तो सबसे पहला है जो मैं बात करना चाहता हूँ आप देख सेकते हो मैंने जो नीचे में सैंड रखा है क्योंकि इनको जो सैंड और जो फाइन ग् तो आप देख सकते है तो इसलिए जो गर आप worn रखने के लिए तो आप एवृइट करें के घ्रभैं कर सकते हो जीनको सखत stitch कुछ इस तरह सच्छिए एक either similar piece करें ज़रूरी है ब्लाकोस्ट के लिए कि हाइडिंग स्पोर्ट अब देख सेक्थ यहाँ पर मैं एक छोटा से ज़्याट पॉर्ट है उसको मैने कुछ इस तरह से सैड से होल करके हापे मैंने सेट किया है क्योंकि एक्टलि यह ज्यादा एक्टिव निया रिता तो यह जो रात को टाइम जादा फिडिंग करती है तो आप जितना जितना अगर हाइडिंग सप्ट रखते हो कुछ इस तरह से पॉर्ट हुआ है आप फीरिम श्टोर से अगर हाइडिं आपको जो है नाकर अब बराबर लाइट रखना है या फिर आपका सकते ब्राइड एरिया बिल्कुल पसंद नहीं कि आप देख सकते यहां पे जो मैंने है लाइट ऑन किया सिफ आपको दिखाने के लिए कि मेरफिस कैसा है अब देख से इसके पास भी नहीं आ रहे कि इनको जो है नाइट में ही अच्छा लगता है और काफी उनको डारकर एरिया ही ज्यादा प्रिफर्ड करते हैं रहने के लिए डारकर एरिया तो आप जो अपने टैंक में कुछ इस तरह से अपने लाइट को काफी कम ही यूज़ कीजिए तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर देख कि इसे जो है आप सभी आप सब्सका साथ जो नहीं रखशाते कुछ ही जो इता जिनको आप इनके साथ रख साहत है जैसे से की सीख्लिट हो गए एंजल फिस होगे गै तो आप सोच रहे होंगे कि इस दो प्राइज है मैंने कितने में खरीदा एक प्यर का तो मैं पूता तो फिर उसकाद मैंने बारगेनिंग करके जो है सीक्सेंट में खरीदा है और मैं बता हुदी इसकी जो एक लाइक स्पैन होती है तकरीबन चार से पांस साल अगर आपका जो वाटर कंडिशन अगर टॉप रहता है बेस्ट रहता है तो यह काफी अच्छा रहेगा आपके फे